बिहार सरकार राज्य पुलिस के इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर्स को लैपटॉप और स्मार्टफोन देगी। बता दें, बिहार के डीजीपी राजविंदर सिंह भट्टी ने इसका प्रस्ताव राज्य सरकार को भेज दिया है।
Bihar Police संसाधनों की कमी से जूझ रही है और उसको लेकर बिहार के एडीजी ने बिहार सरकार के गृह विभाग को एक प्रस्ताव भेजा, जिसमें राज्य पुलिस के इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसरों को लैपटॉप, स्मार्टफोन और पेन ड्राइव देने की मांग की। साथ ही थानों के लिए भवन देने की भी बात प्रस्ताव में है। वहीं सीएम नीतीश कुमार के इस प्रस्ताव के पास करने के बाद बिहार पहला राज्य होगा जिसमें पुलिस थाने में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स के पास लैपटॉप और स्मार्टफोन होगा। इसके लिए Bihar Police को एएसआई से लेकर एडीजी स्तर के करीब चौबीस हजार पुलिसकर्मियों को ट्रेनिंग दी जाएगी।
पुलिसिंग बेहतर हो उस दिशा में हमारे डीजीपी साहब से लेकर पुलिस मुख्यालय के सारे बड़े अधिकारी है, बेहतर कार्य करके बेहतर प्रस्ताव भेज रहे हैं। तो निश्चित तौर पर सरकार को इस प्रस्ताव को अनुमोदित करके और तत्काल पुलिसकर्मियों को लैपटॉप, आईफोन वगैरह सारी सुविधाएं व्यवस्था करनी चाहिए।
आपको बता दें कि संसद से पारित तीन आपराधिक कानून 1 जुलाई 2024 से पूरे देश में लागू हो चुके हैं। इसमें डिजिटल एविडेंस कलेक्शन पर जोर है, यानी केस में जुटाए गए साक्ष्यों को डिजिटली भी रखना होगा। इसको ध्यान में रखकर ये प्रस्ताव भेजा गया है।